नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक रोचक और मज़ेदार न्यूज़ लेकर सामने आई हूँ आपके। रोचक वर्ड मैंने इसीलिए इस्तेमाल किया आज क्योंकि यह बहुत ही दुर्लभ औषधि का है या फिर सब्जी का है, क्योंकि यह पच्चीस हजार रूपए किलो वाली सब्जी है। जी हाँ, सही सुना आपने, पच्चीस से तीस हजार रूपए किलो बिकती है। लेकिन जो इसको खाने का फायदा सबसे बड़ा जो है वो यह है कि आपको दिल की कोई भी बीमारी नहीं होगी। दिल से संबंधित कोई भी बीमारी हो तो उसे यह जड़ से मिटा देती है। पहाड़ी और बर्फ के इलाकों में पाए जाने वाली यह औषधीय गुणों से भरपूर दुर्लभ गुच्छी की तलाश में कई गांव के इसे खोजने के लिए निकल जाते हैं। सही सुना आपने, हम गुच्छी के बारे में बात कर रहे हैं। पांच सितारा के होटलों में लजीज औषधि और खाने में यूज किए जाने वाली गुच्छी के उगने से ऊपरी शिमला के जंगल में इसे ढूंढने के लिए ग्रामीण बहुत ही बड़ी संख्या में जाते हैं। प्रकृति के खजाने के इस कीमती तोहफे को पाने के लिए ग्रामीणों में हर बार की तरह कड़ी प्रतीक्षता होती है। हिमालय के क्षेत्रों में ही गुच्छी नामक पाई जाती है ये सब्जी। गुच्छी की कीमत 25 से तीस हजार रूपए पर किलो होती है, जो कि हमने आपको बताया। ये सबसे पहले तो जानते हैं इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। कश्मीर, हिमाचल प्रदेश एवं हिमालय के ऊंचे हिस्सों में पैदा होने वाली गुच्छी की सब्जी वहां के रहने वालों के लिए वरदान होती है, क्योंकि इसकी वजह से उन्हें अच्छी खासी कमाई हो जाती है। स्थानीय लोगों ने बताया कि गुच्छी पहाड़ों पर बिजली की गड़गड़ाहट एवं चमक से बर्फ से निकलती है। बाजार में इसकी कीमत 25 से तीस हजार रुपए प्रति किलो है। यह दुर्लभ सब्जी पहाड़ों पर साधु संत ढूंढकर इकट्ठा करते हैं और उसे ठंड के मौसम में इसका प्रयोग करते हैं। इसको बनाने की विधि में ड्राई फ्रूट, सब्जियां, घी इस्तेमाल किया जाता है। संत श्री ने बताया कि 1980 के जूना अखाड़ा के एक महंत ने 45 लाख रुपए की एक गुच्छी की सब्जी का भंडारा सात दिन तक चलाया था। अब जानते हैं अनियमित खाने से इसका असर क्या होगा। लजीज पकानों में गिने जाने वाली औषधि गुणों से गुच्छी के नियमित उपयोग से दिल की बीमारियां नहीं होती है। जो हार्ट पेशेंट हैं और जो इसका प्रयोग करते हैं उन्हें भी बहुत ज्यादा फायदा होता है। गुच्छी का वैज्ञानिक नाम मार्कुला एस्क्यूपलेंटा है, लेकिन इसे हिंदी में स्पंज मशरूम कहा जाता है। स्थानीय लोग जंगल में डाल लेते हैं डेरा। इसे पाने के लिए प्राकृतिक रूप से जंगलों में उगने वाली गुच्छी फरवरी से लेकर अप्रैल के बीच में मिलती है। बड़ी बड़ी कंपनियां और होटल इसे हाथों हाथ खरीद लेते हैं। इसी कारण इन इलाकों में रहने वाले लोग सीजन के समय जंगलों में ही डेरा डालकर गुच्छी इकट्ठा करते हैं। इन लोगों से गुच्छी बड़ी बड़ी कंपनियां 10 से पंद्रह हजार रुपए प्रति किलो से खरीद लेती हैं, जबकि बाजार में इसकी कीमत 25 से तीस हजार रुपए प्रति केजी होती है। इसकी विदेशों में भी बहुत अच्छी मांग है। गुच्छी में देश ही नहीं विदेशों में भी बहुत अच्छी मांग है। अमेरिका, यूरोप, फ्रांस, इटली एवं स्विट्जरलैंड के लोग कुल्लू की गुच्छी को खूब पसंद करते हैं। इसमें विटामिन बी और डी के अलावा सी और के प्रचुर मात्रा में होता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।